हे गाइस, एक बार फिर से आप सभी का MR VYAS के अंदर स्वागत है। और आज का वीडियो बहुत ही एक्सक्लूसिव वीडियो है जहां पे हम बात करने वाले हैं कि दिसंबर 2021 में अगर आपकी वेबसाइट गूगल के रीसेंट अपडेट से इंपैक्टेड हुई है या नहीं हुई है, ये अपडेट क्या था, कौन सी साइट इससे इंपैक्ट हुई है, अगर आपकी साइट इसके थ्रू इंपैक्ट हुई है तो उसकी वजह क्या है, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप उससे रिकवर करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। साथ ही साथ यहां पर हम हर बार की तरह बात नहीं करेंगे, हम सिंपली यहां पर डिस्कस करेंगे मेरी ओन स्ट्रेटजी। मैं मेरी soundproofidea.com की वेबसाइट को लेके आएंगे, हम उसके सारे स्टैट्स को चेक करेंगे और मैं यहां पे आपको बताने वाला हूं एग्जैक्टली गूगल का ये रिव्यू अपडेट क्या था और कौन कौन सी साइट इसके थ्रू इंपैक्टेड हुई है। So my name is Kirtish Vyas from blogging voice और supremecampus.com। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और सीखना चाहते हैं ब्लॉगिंग, एफिलिएट मार्केटिंग और यूट्यूब से रिलेटेड माइंड ब्लोइंग इंफॉर्मेशन, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट करना मत भूलिएगा। चलिए चलते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। हर बार की तरह live case study में हम इसको भी समझते हैं। हम लोग आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। एक छोटा सा update for Supreme Campus. Supreme Campus का एफिलिएट प्रोग्राम आप स्क्रीन पे डैशबोर्ड देख सकते हैं। ये वाला अभी विद इन 7 डेज लॉन्च होने वाला है, तो अभी आप Supreme Campus को प्रमोट करके अभी 30% अप टू 30% तक का कमीशन अर्न कर सकते हैं अगर आप Supreme Campus के मेंबर हैं। सो ये partner affiliate program which was pending जो अभी लॉन्च होने वाला है। सो अगर आप अभी भी सोच रहे हैं it's the best time. और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, प्राइसेस 4999 से 5898, क्लोजली 5999 रुपीज इंक्रीज होने वाली है फ्रॉम नेक्स्ट वीक, जैसे ही पार्टनर प्रोग्राम लॉन्च हो जाता है। सो अभी भी आप वेट कर रहे हैं, this is the best time you should take a decision. नीचे एक special promo code limited time के लिए एक्टिवेट है जब तक कि वो स्पेशल प्राइसेस एक्टिवेट नहीं हो जाते, तो मेक श्योर कीजिएगा आप अभी इसको ग्रैब करें अगर करना चाहते हैं। चलिए बात करते हैं गूगल का प्रोडक्ट रिव्यू अपडेट क्या है। देखिए, गूगल ने अप्रैल 2021 के अंदर सबसे पहला अपना एक प्रोडक्ट रिव्यू गाइडलाइन अपडेट किया था। ओके, अगर मैं स्क्रीन पे जाऊं और स्क्रीन पे जाकर आपको बोलूं तो यहां पे देख सकते हैं write high quality product review. ये जो गाइडलाइन था वो गूगल ने पब्लिक किया था इन अप्रैल 2021, और जैसे ये गाइडलाइन आया था तो मैंने इसके अराउंड आपको सॉल्यूशन बताया था कि अभी आपको एग्जैक्टली कंटेंट कैसा लिखना है। सिमिलर टाइप ऑफ कंटेंट मैं 2019 से साउंड प्रूफ आइडिया पे लिखता आ रहा हूं, लेकिन अगर आपने वो वीडियो मिस किया है तो I would recommend कि इस वीडियो को खत्म होने के बाद इधर इधर जो भी आपको कहीं पे भी दिख रहा है थंबनेल, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसको जरूर जाके देखिएगा अगर आप सही में इस प्रोडक्ट रिव्यू अपडेट से रिकवर करना चाहते हैं। और ये एग्जैक्टली क्या है अभी बात करते तो इसी चीज को लेकर के फाइनली गूगल ने लोगों से फीडबैक मांगा और दिसंबर 2021 को गूगल ने यहां पर इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया। आप देख सकते हैं दिसंबर 1 को कि अप्रैल 2021 में जो रेफरेंस लिया गया था उसके फीडबैक की बेसिस पे हम लोगों ने फाइनली इसको रोल आउट कर दिया है। इसलिए मैं पिछले 3 हफ्ते से वेट कर रहा था। I was checking कि मेरी साइट पे इसके क्या इंपैक्ट आता है, क्योंकि soundproofidea.com पे बहुत सारे प्रोडक्ट रिव्यू गाइड्स है, राइट। सो हर बार की तरह हम यहां पर सिर्फ बातें नहीं करते कि गूगल ये लेके आ वो लेके आ, बल्कि हम live case study के थ्रू समझते हैं इन चीजों को, राइट। तो अभी मैं आपको soundproofidea.com की केस स्टडी देखेंगे कि वहां पर क्या क्या चेंजेस आया, ठीक है। और साथ ही साथ हम एचरेफ में जाके देखेंगे कि कितने कीवर्ड रैंक हुए, कितने कीवर्ड डी रैंक हुए, क्या नंबर ऑफ ऑर्गेनिक कीवर्ड के काउंट में भी रिड्यूस हुआ, traffic कम हुआ, ये सारी चीजें डिटेल में। सो एक बार फिर से अगर आप इस चैनल पर नए, ऐसी ही लाइव केस स्टडीज मैं यहाँ पे देता रहता हूं। इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए जरूर सब्सक्राइब करें। ये वीडियो कुछ क्रूशियल और वेरी स्पेशल है जो आप लोगों के लिए मैं इस चैनल पर लेके आया हूं, करेक्ट। तो चलिए बात करते हैं पहले तो कि क्या इंपैक्ट आया है। इंपैक्ट को देखने के लिए हमारे पास यहाँ पे दो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। पहला, हमें सर्च कंसोल को लॉग इन करना होगा और वहां पे हम इंप्रेशंस को देखेंगे कि साउंड प्रूफ आइडिया के इंप्रेशंस में पिछले 3 हफ्ते में कितना डिफरेंस आया। क्यों? क्योंकि गूगल का जब भी कोई रोल आउट आता है तो वो आइडियली 3 वीक का टाइम लेता है पूरे नेटवर्क को, पूरे सर्च इंजन को इंपैक्ट करने के लिए। तो इसलिए मैंने वेट किया 3 हफ्ते का, जस्ट टू मेक श्योर कि मैं डेटा को टेस्ट कर सकूं, डेटा आपके सामने ला सकूं, राइट। चलिए गाइस चलते हैं और इस पे डिस्कस करेंगे एग्जैक्टली सर्च कंसोल के अंदर जा। ओके, तो ये हूं मैं सर्च कंसोल के इनसाइड में, जो कि है soundproofidea.com। आप देख सकते हैं यहां पे डोमेन और ये सर्च सेंट्रल का पार्ट। अगर मैंने पिछले 3 महीने का इसका रिकॉर्ड लगाया, राइट, और यहां पे आकर अगर आप देखेंगे तो मुझे यहां पे कंसिस्टेंट, जैसे कि अगर मैं सितंबर की बात करूं तो साइट पे 13 से 13,500 के समवॉट इंप्रेशंस आते हैं। फिर इसको थोड़ा आगे जाके देखेंगे तो मुझे अक्टूबर में पता चला कि साइट पे क्लोजली 19,000, अगर आप देखेंगे 16 से 17,000 के इंप्रेशंस आने लगे डे टू डे। फिर थोड़ा और जाके देखा मैंने और नवंबर के अंदर मुझे करीबन 13,000 के इंप्रेशंस आने लगे। Then in the beginning और the end of the November मेरी साइट पे कहीं ना कहीं कोई तो ऐसा पोस्ट होगा जो ज्यादा रैंक हुआ, जिसकी वजह से इंप्रेशंस 18,000 के आसपास आने लगे। और मैं कंसिस्टेंटली अगर हम 1 दिसंबर को देखें तो 18,000 के आसपास से वो मेंटेन होते हुए अभी साइट पे चल रहा है 15,000। मतलब कहीं ना कहीं साइट की कंसिस्टेंसी मेंटेन है, आपको कहीं पे भी बिग डिप देखने को नहीं मिलेगा कि कहीं पे 16,000 से सीधा 5,000 हो गया, राइट। तो फिर से एक बार soundproofidea.com की साइट इंपैक्ट नहीं हुई है according to search console. Impressions में कभी कमी इसलिए देखने को मिल जाती है, इसका रीजन क्या होता है, मान लीजिए कि क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि मेरी साइट पे traffic इंपैक्ट हुआ नहीं हुआ, राइट। वो कैसे पता चलेगा, इंप्रेशंस कैसे आते हैं। जैसे कि आपके कीवर्ड को किसी ने सर्च किया, अगर आपका कंटेंट टॉप 10 में है तो वो इंप्रेशंस में तो काउंट होगा लेकिन traffic में काउंट नहीं होगा। तो हो सकता है इंप्रेशन चाहे थोड़ा बहुत कम हुआ हो, उसमें क्या फर्क पड़ता है कि जैसे कोई कंटेंट है या मेरा किसी कीवर्ड के लिए मेरा कंटेंट नंबर 10 में था, वो 10 से 11 पे चला गया होगा, जिस पे वैसे ही क्लिक नहीं आ रहा था और अब भी क्लिक नहीं आएंगे, तो उससे traffic में कोई इंपैक्ट नहीं आया। लेकिन इंप्रेशंस में आप थोड़ा बहुत स्लाइटली डिफरेंस देख सकते हैं, 16,000 से 14,000।
Which is okay, not that much different. हो सकता है एक आध पोस्ट इधर उधर हुआ होगा, लेकिन इसका मैसिव इंपैक्ट एक बार फिर से गूगल अपडेट का नहीं पड़ा। साथ ही साथ हम href के अंदर जाके देखते हैं, यहां पे देख सकते हैं, यहां पर अगर मेरा एक महीने पहला या 2 महीने पहले का अगर आप वीडियो देखेंगे तो कहीं ना कहीं आपको नंबर ऑफ ऑर्गेनिक कीवर्ड्स देखने को मिलेंगे 7 से 8 हजार के आसपास। तो साइट पे नंबर ऑफ ऑर्गेनिक कीवर्ड का जो काउंट है वो डबल हो चुका है, मतलब ज्यादा कीवर्ड टॉप 100 Ranking के अंदर आए। साथ ही साथ आप देख सकते हैं ना ही प्लस हुआ ना ही माइनस हुआ, मतलब ओवरऑल साइट मेरी साइट से कोई भी इंपैक्ट नहीं हुई है इस पर्टिकुलर अपडेट के अंदर। अगर आपकी साइट इंपैक्ट हुई है तो मुझे कमेंट करके बताएं। Check the impressions, check the organic keyword. अगर आपको लगता है कि उसमें मैसिव डिफरेंस आया, that means कि आपकी साइट इंपैक्ट हो गई है। अभी इस रिव्यू अपडेट के अंदर गूगल एग्जैक्टली क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, ओके। अगर मैं यहां पे जाके बताऊं तो सबसे दो बहुत बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। सबसे पहली चीज, आज तक अगर आप किसी प्रोडक्ट या किसी पर्टिकुलर टॉपिक के अराउंड रिव्यूज करते थे तो अभी गूगल का यह कहना है आपको मल्टीपल सेलर के साथ आपके कंटेंट को लिंक करना है। That means more external link आपको देना है जब भी किसी प्रोडक्ट का रिव्यू करते हैं। That is the number most important part, जिससे मल्टीपल सेलर को लिंक करने से रीडर को ज्यादा चॉइसेस मिलेगा, ओके। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो अगर आपको नहीं पता है तो आपको इस गाइड को थ्रू जाना पड़ेगा, जहां पर मैंने यह भी बात की थी आपको एक्सटर्नल लिंक डेफिनेटली देना है, आपको प्रोडक्ट के लिए प्रॉज और कॉन्स भी ऐड करना है, आपको प्रोडक्ट के लिए बाइंग गाइड भी ऐड करनी है। ये जितने भी पॉइंटर्स हैं जिसको मैं पिछले 2 साल से कंटिन्यूअस यूज कर रहा हूं, उसका छोटा बहुत और भी अगर आपको देखना है तो वो जो वीडियो है उसको डेफिनेटली जाके देखिएगा। अप्रैल 2021 में जब ये रोल आउट आया था तब मैंने एक्सप्लेन किया था आपको कंटेंट किस तरीके से लिखना है। सो that is वो वीडियोस आपको पता लगेगा कि आपके कंटेंट को कैसे रिकवर करना है। और ये सारी चीजें मैंने Supreme Campus में ऑलरेडी कवर कर रखी है, because it is the basic, right. हमें शॉर्ट टर्म गेम नहीं खेलना, हमें लॉन्ग टर्म गेम खेलना है। तो होपफुली आपको ये वीडियो में पता लग गया होगा कि गूगल का एग्जैक्टली प्रोडक्ट रिव्यू अपडेट क्या है, उसको कैसे चेक करना है और एग्जैक्टली क्या उससे मेरी साइट साउंड प्रूफ आइडिया इंपैक्टेड हुई है या नहीं हुई है। अगर आपकी हुई है तो आपको कैसे इसको पता करना है। I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और यहाँ पे एक छोटा सा स्टेट्स था जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था ताकि एटलीस्ट आप लोग समझ सकें कि blogging can be done in a good way अगर आपको रियली पता है कि उसका standard process of writing a content क्या है। होपफुली आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।